नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल GYANDAYiNi TV में। मैं हूं आपका दोस्त हरिओम यादव। दोस्तों, आज हम आपको प्रसिद्ध गायिका साधना शास्त्री जी के जीवन की कहानी सुनाएंगे। दोस्तों, साधना शास्त्री जी का नाम सुनते ही आपके जहन में खूनी चुनरिया कहानी की ध्यान आ गई होगी। जी हाँ दोस्तों, खूनी चुनरिया जैसी कहानी गाने वाली ये वही साधना शास्त्री जी हैं। दोस्तों, एक ज़माना था जब लोग मार्केट से खूनी चुनरिया कैसेट लेके आया करते थे और साधना शास्त्री जी को सुना करते थे। दोस्तों, उस समय आज की तरह ज़्यादा इंटरनेट की पहुंच नहीं थी। आज तो आप लोग अपने मन का हर एक गाना बड़ी आसानी से यूट्यूब पे सुन लेते हैं, परंतु साधना शास्त्री जब खूनी चुनरिया जैसी कहानियाँ गाया करती थीं तो उस समय ज़्यादा इंटरनेट की पहुंच नहीं थी। सभी लोग कैसेट या मेमोरी कार्ड में ही गाने वगैरह सुना करते थे। तो चलिए दोस्तों, अब हम ज़्यादा देर ना करते हुए आपको सुना रहे हैं लोकप्रिय गायिका साधना शास्त्री जी के जीवन की सच्ची कहानी विस्तार पूर्वक। दोस्तों, हम आपको बता दें, साधना शास्त्री जी जिला फिरोजाबाद गांव जैनामई की रहने वाली हैं। इनके बड़े भाई फौज में हैं। दोस्तों, एक बार साधना शास्त्री जी के गांव के पास एक भागवत हुई थी, वहां पर साधना शास्त्री जी भी गई थीं। दोस्तों, साधना शास्त्री जी पुरुष देव महाराज जी को बचपन से बहुत लाइक करती हैं और उन्हीं की पूजा किया करती थीं। दोस्तों, बचपन से ही साधना जी का ये भाव था कि मैं शास्त्री बनूं। दोस्तों, साधना जी स्वामी आधार जी की बहुत कैसेटें सुना करती थीं। उनकी एक कैसेट उस समय बहुत चली थी, परम भक्त हरदौल। उसको साधना जी ने इतना रट लिया था कि जो गांव की बूढ़ी बूढ़ी अम्माएं होती हैं उनको रो रो के सुनाया करती थीं। तो वो लोग कहा करती थी कि पक्का ये शास्त्री बनेगी, इसकी लगन तो ऐसी है कि ये शास्त्री ज़रूर बनेगी।
दोस्तों, साधना जी के बड़े भाई हैं, उनको ये सब गाना बजाना नहीं पसंद था। वो साधना से कहा करते थे कि पढ़ाई लिखाई करो, मास्टर बनो, वकील बनो, पर शास्त्री न बनो। फिर दोस्तों एक बार क्या हुआ कि साधना जी भगवान जी से कहा कि आप तो जानते हैं कि मेरी लगन इसी में है, आप मेरे भैया के पास जाओ और उनको समझा दो, आप तो भगवान हैं, आप कुछ भी कर सकते हैं। फिर दोस्तों क्या हुआ, साधना जी के गुरुजी राम बहादुर शास्त्री जी ने सुना कि साधना गाती है, तो वो खुद साधना के भैया के पास गए। इनके भैया दो महीने की छुट्टी में घर आए हुए थे। जब राम बहादुर शास्त्री जी ने इनके भैया से बातचीत की तो वो बोले, वैसे तो मुझे ये सब पसंद नहीं है, परंतु आप कहते हो तो मैं इसे कैसेट भरवाने के लिए भेज देता हूँ, वैसे मैं इसे भेजना नहीं चाहता था। फिर दोस्तों साधना शास्त्री जी के गुरुजी साधना को त्रिमूर्ति कंपनी के पास ले गए। फिर वहाँ पर खूनी चुनरिया की रिकॉर्डिंग हुई। दोस्तों साधना जी संगीत लाइन में आने का श्रेय अपने गुरु जी को देती है। वो कहती है, भगवान ऐसे गुरुजी सबको मिले। दोस्तों आपको बता दें, साधना शास्त्री जी का पहले नाम नीरज था। जी हाँ दोस्तों, नीरज नाम था। इनके गुरुजी ने इनका नाम बदलकर साधना रख दिया था। दोस्तों हम आपको बता दें, साधना शास्त्री जी की शादी हो चुकी है। इनका ससुराल कानपुर देहात है। दोस्तों साधना शास्त्री जी की बेटी तेरह साल की है, जो अभी पढ़ती है। दोस्तों एक इंटरव्यू में साधना शास्त्री जी से कहा गया कि जो आजकल की लड़कियां सोशल मीडिया पर वीडियो बनाती हैं, उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगी? तो साधना जी बोली, देखिए ऐसे वीडियो बनाने से, ऐसे गाना गाने से अच्छा है कि आप घर में बैठ के राधे राधे रटो तो कल्याण हो जाएगा। दोस्तों हम आपको बता दें, साधना शास्त्री जी ने सबसे पहले खूनी चुनरिया गाया था त्रिमूर्ति कैसेट के माध्यम से। इसके अलावा इन्होंने सत्यवान सावित्री, हत्यारे कंगन, लक्ष्मण शक्ति, बहन की लाज भाई के हाथ, अनेकों कहानियां अपनी मधुर वाणी में गाया।
दोस्तों, साधना शास्त्री जी ने त्रिमूर्ति कंपनी के अलावा और किसी कंपनी के लिए नहीं गाया, क्योंकि वो कहती हैं मुझे धन कमाने का शौक़ नहीं है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको साधना शास्त्री जी के जीवन की सच्ची कहानी? आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, हम आपको बता दें, साधना शास्त्री जी का बायोग्राफी वीडियो अभी तक किसी ने भी बना के यूट्यूब पे नहीं डाला है और ना ही आपको इनके विषय की जानकारी गूगल पे मिलेगी, केवल आप हमारे चैनल पर ही देख रहे हैं। अब दोस्तों, इसी के साथ अपने दोस्त हरिओम यादव को दीजिए इजाज़त। हम आपसे फिर मिलेंगे किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग देखते रहिए GYANDAYiNi TV चैनल। नमस्कार।